हेलो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही आसान डिज़ाइन बनाएँगे। तो ये मैंने बाईस फंदे लिए हैं, तो बाईस फंदों पे ये डिजाइन डिजाइन बनाएँगे। आप baby girls ki frock पे, Sweater पे, koti पे, किस पे डिजाइन बनाएँ, लेडीज शॉल, स्टोल, मफलर पे ये डिजाइन बनेगा। तो ये डिजाइन बनाने में बहुत ही इजी है। तो हम इस डिजाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो अगर आपने मेरा Channel subscribe नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और जिन्होंने कर रखा है थैंक यू। तो जो साथ में बेल बटन है उसे भी प्रेस कर दें, जब भी मैं वीडियो बनाऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आए। और मेरे वीडियो को Like share share ज़रूर करें। तो हम ये बनाना शुरू करते हैं। पहला फंदा हम सीधा बुन लेंगे, दूसरा हम फंदे को अपनी तरफ कर लेंगे। हमें ध्यान, दूसरे फंदे बुनने के लिए हमने क्या करना है, जो पहला और ये दूसरा फंदा है इन दोनों का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे। जो ये तो पहले ये फंदे हैं ये, इन दोनों को एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करके एक और ये दो, इन दोनों फंदों को एक कर देंगे। हमें ये पूरी सिलाई हमारी ऐसे ही चलेगी पूरी रो। धागा अपनी तरफ करके दो का एक, फिर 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 अपनी तरफ धागा करके दो का एक। ये पूरी रो हमारी ऐसी ही बनी है। धागा अपनी तरफ करके अब हमारे पास तीन फंदे रह गए, तो ये दो का एक कर लेंगे और जो लास्ट का फंदा है उसे सीधा बुन लेंगे। हमें पहले फंदे और लास्ट के फंदे को ध्यान रखना है, यहीं से हमारा डिजाइन गलत हो सकता है, इसे हमें ध्यान से बुनना होगा। तो अब हम उल्टी साइड में आ जाएंगे दूसरी रो पे। पहला फंदा हम उल्टा बुन लेंगे और दूसरा फंदा भी उल्टा बुन लेंगे। हमें जो हमारा उठाया हुआ फंदा और ये बुना हुआ फंदा, पहले हमारा उठा हुआ फंदा और फिर बुना हुआ फंदा आना चाहिए, तो हमें पता चल जाएगा कि हमारा सही है गलत है। दो हमने उल्टे बना लिए हैं, तो ये हमारा पहला फंदा ये आ रहा है जो हमने बनाया है और दूसरा जो हमने बुना है। तो इन दोनों को सॉरी पहले से राउंड में ले लेंगे, ये फंदा बढ़ा देंगे, यहाँ घटेगा तो वहाँ बढ़ जाएगा।
फिर फंदे को ऐसे राउंड में ले लेंगे, इन दोनों का एक कर देंगे। फिर राउंड में ले लेंगे फंदा और दो का एक कर देंगे। यहाँ हमारा घट रहा है और ऐसे जब राउंड में लेते हैं तो हमारा फंदा बढ़ता जा रहा है। फिर दो का एक कर देंगे, फिर राउंड में ले लेंगे, फिर दो का एक कर देंगे, फिर राउंड में ले लेंगे। ये पूरी सिलाई ऐसे बनेगी। फिर फंदा राउंड में लेके ये दो का एक कर देंगे। फिर फंदे को राउंड में ले लेंगे और ये दो फंदों का एक कर देंगे। फिर राउंड में लेके दो फंदा को एक कर देंगे। अब जो हमारे लास्ट में दो फंदे, एक फंदा तो हमारा ये बना हुआ है और एक बुना हुआ फंदा, इन दो फंदों को हमने अब क्या करना है, हमने राउंड में फंदा नहीं लेना है, इस फंदे को ऐसे ही उल्टा बुन लेंगे और दूसरे फंदे को भी उल्टा बुन लेंगे। तो अब हम सीधी साइड पे आ गए हैं। तो सीधी साइड जैसे पहले हमने पहली रो बनाई थी वैसे ही तीसरी रो हमारी बनेगी। तो मैं थोड़ा सा आधा आपको आधा बता देती हूँ। तो पहला फंदा हम सीधा बुन लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करके दो फंदों का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करके दो फंदों का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करके ये दो का एक कर देंगे। तो ये पूरी सिलाई निकाल के फिर मैं आपको बताती हूँ। तो सीधी सिलाई हमने निकाल लिया, अब उल्टी सिलाई पे चौथी रो पे आ गए हम। तो चौथी रो दूसरी रो बनाई थी वैसी ही बनेगी। पहले फंदे को हम बुन लेंगे, दूसरे को भी बुन लेंगे और फिर ऐसे राउंड में फंदा ले लेंगे। वैसे ये फंदा देखिए, ये बना हुआ फंदा और ये हमने बुना हुआ फंदा, फंदे दोनों को पहले ये फंदा आ रहा है तो इन दोनों को हम एक कर देंगे। अगर हम यहाँ पे घटा रहे हैं तो ये राउंड में फंदा ले रहे हैं तो ये बढ़ भी रहा है, साथ में घटता है, साथ में ऐसे बढ़ जाएगा। ऐसे राउंड में लिया और यहाँ पे घट जाएगा। तो ये पूरी रो भी ऐसे ही बनेगी हमारी। तो ये पूरी सिलाई निकाल के फिर मैं आपको बताती हूँ।
तो हमने ये चार रो बना ली हैं तो ये डिज़ाइन हमारा ऐसे बन रहा है। तो मैं थोड़ा सा बना के फिर मैं आपको बताती हूँ। तो हमारा डिज़ाइन देखें, ये बन गया है, ऐसे बनेगा। अगर आप इसे मोटे धागे और नौ नंबर सिलाई से बनाते हैं तो ये बहुत ही उभर के आएगा, ऐसे खुला खुला बनेगा, ढीला ढीला सा। तो क्योंकि अभी टाइट बनाया है, मैंने इसे दस नंबर सिलाई से बनाया है, देख सकते हैं दस नंबर सिलाई से। तो इसे अगर आप बच्चों की baby girl उसकी frock पे या लेडीज़ शॉल मफलर हो गया और स्टोल पे बनाओगे तो बहुत ही सुंदर लगेगा ये डिज़ाइन। तो आप देख सकते हैं ये डिज़ाइन ऐसे बनेगा। तो आपको डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो आप Like share ज़रूर करें और साथ में कमेंट ज़रूर करें ताकि और नए नए डिज़ाइन में आपको अपनी वीडियो में ला सकूं। Thank you.